नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पे। आज की वीडियो में दोस्तों जो मैच आपके लिए कवर करेंगे वो मैच है दोस्तों यूरोपियन क्रिकेट लीग का आज के दिन का आखिरी मुकाबला सीरीज़ का दोस्तों ये पांचवा मुकाबला है जो यहाँ पे खेला जाएगा team S T A versus team S T के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इस मैच की कंप्लीट एनालिसिस करके देने वाला हूँ। इसके अलावा आपको मैं ये भी बताऊंगा कि दोनों टीम्स ने अपने लास्ट मैच में कैसा परफॉर्मेंस दिया था और उनके परफॉर्मेंस के बेसिस पे आज आप लोग अपनी टीम में किस प्लेयर को कैप्टन बना सकते हो और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बना सकते हो। बस आपको दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, प्रॉपर देखना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो या फिर दोस्तों कुछ अर्न करना चाहते हो तो। इसके अलावा दोस्तों जो मेरी फाइनल अपडेट रहेगी, जो मेरी फाइनल टीम रहेगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम रहेगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय दोस्तों आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चलते हैं स्कोर कार्ड की ओर, जहां पर मैं आपको दोनों टीम्स के लास्ट मैच के स्कोर कार्ड की एनालिसिस करके दिखा देता हूं। तो अगर यहाँ पे बात की जाए स्टार सीसी के लास्ट मुकाबले की, तो ये अपना लास्ट मुकाबला दोस्तों एक सौ दो रनों से हार के आ रहे हैं। तो समझ सकते हैं टीम थोड़ी सी इनकी कमज़ोर भी हो सकती है क्योंकि लास्ट मैच में इनकी बॉलिंग देखिए कितनी ज़्यादा एवरेज रही थी कि अपोनेंट ने इनके अगेंस्ट एक सौ इकसठ रन बना दिए और जब ये खुद इस टारगेट को चेस करने आए तो मात्र साठ रनों के अंदर ही दोस्तों ये बना पाए और पूरे दस ओवर तो इन्होंने ज़रूर खेले लेकिन कुछ खास कर नहीं पाए, चार विकेट भी इन्होंने अपने गिरा दिए। तो उनकी ओर से दोस्तों जो इनके कैप्टन है विजय कुमार देसाई और शिवकरण गिल, ये आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। विजय कुमार देसाई ने दोस्तों ग्यारह गेंदें खेली, नौ रन बनाए और यहाँ पे शिवकरण गिल ने बारह गेंदें खेली, चौदह रन बनाए। नंबर तीन पे दोस्तों इन्हीं की टीम से आते हैं मुरली रविचंद्रन जो कि ग्यारह पे अठा आठ बना के आउट हो जाते हैं। रोशन विश्वनाथ दोस्तों एक गेंद खेलते हैं और जीरो रन ही बना पाते हैं। जतिन मदान काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, अठारह गेंदों पे अठारह रन बनाते हैं, जिस, जिसमें से दो चौके इनकी पारी में शामिल रहते हैं। इसके अलावा इनके जो विकेट कीपर होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा लेट बैटिंग करने आते हैं और सिर्फ तीन रन अपनी टीम के लिए बना पाते हैं। अगर मैं बात करूं इनकी गेंदबाजी की तो उनकी ओर से देखिए रंजीत जो कि इनके मेन बॉलर हैं, ये सिर्फ दो ओवर में छत्तीस रन बना पाते हैं। राहुल शाह डेथ के अंदर बॉलिंग कराने आते हैं पर विकेट नहीं निकाल पाते हैं। जतिन मदान एक विकेट निकालते हैं। बाकी विजय कुमार देसाई दोस्तों विकेट लेस जाते हैं, बाकी बॉलिंग काफ़ी अच्छी कराते हैं, नौकी इकॉनमी रही। इसके अलावा रोशन को एक विकेट मिलता है और यहाँ पे फरहाद चिनीगार को एक विकेट मिलता है। तो जो इनके मेन बॉलर हैं दोस्तों वो यहाँ पे आपके लिए विजय कुमार देसाई, जतिन मदान, ये तो इनके मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉलर हैं। इसके अलावा रोशन विश्वनाथ इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं और आपके लिए रंजीत एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। अब बात की जाए दोस्तों इनके अपोनेंट टीम की, अगर बात करूँ टाइटन्स की तो ये काफ़ी अच्छा एक कंपटीशन दे के आए थे अपने अपोनेंट को, लेकिन फिर भी इस मुकाबले को विन नहीं कर पाए। इन्होंने दोस्तों अपना लास्ट मुकाबला दस दस रनों से हारा है। इस मुकाबले में इनकी टीम को 142 रन बनाने थे, पर ये सिर्फ 132 ही रन बना पाए, लेकिन काफ़ी अच्छा इन्होंने कंपटीशन दिया अपोनेंट को। तो उनकी ओर से गुलाम अब्बास भट्ट और खालिद मंगल ओपन करने आएंगे। गुलाम अब्बास भट्ट ने 22 गेंदें खेली, 55 रन बनाए, काफ़ी कमाल की बल्लेबाजी की। और खालिद मंगल ने दो ही गेंदें खेली, सिर्फ एक रन बनाया। नंबर तीन पे अहद कुरैशी ने तीन गेंदें खेली, सिर्फ सात रन बनाए। इसके अलावा अनिकेत पुष्टे जो कि इस टीम के कैप्टन हैं, इन्होंने दोस्तों सोलह गेंदों पे बाईस रन बनाए। फ़हीम नेलनचेरी ने दोस्तों तीन गेंदें खेली, दो रन बनाए। इनके जो विकेट कीपर रहे जहीदुल्ला कमाल, ये दोस्तों छः गेंदों पे उन्नीस रन बना पाए। वाहिद कुरैशी ने दोस्तों नौ गेंदें खेली, इन्होंने अठारह रन बनाए। तो उनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों गुलाम अब्बास भट्ट रहेंगे, खालिद मंगल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, अंकित पुष्टे आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और यहाँ पे अहद कुरैशी भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वहीं पर अगर मैं बात करूँ इनकी गेंदबाजी की तो उनकी ओर से दोस्तों देख सकते हैं वाहिद कुरैशी ने एक ओवर की गेंदबाजी की, विकेट इनको मिला। अहद कुरैशी ने चार विकेट निकाले। जगमीत सिंह दोस्तों विकेट ले रहे, अदनान सैयद को एक विकेट मिला। इसके अलावा ज़ाहिर कमल भी यहाँ पे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा महंगे रहे, एक ओवर के अंदर इक्कीस रन इनके ठोक दिए गए और कुछ भी खास ये कर नहीं पाए। तो जो इनके मेन बॉलर हैं वो अहद कुरैशी, अदनान सैयद, जगमीत सिंह और यहाँ पे आपके लिए सद्दीकी और वाहिद कुरैशी हो सकते हैं। तो उम्मीद करूँगा आपने अभी तक वीडियो को कंप्लीट वॉच किया होगा और आपको वीडियो में जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन दी होगी वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आपने अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको एक लाइक करने में एक सेकेंड से भी कम समय लगेगा। चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइन अप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा, वो टीम अगर आप लोग चाहते हैं आपको मिले तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहें तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं ऐप की ओर, जहां पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो बात करें विकेट कीपिंग सेक्शन की तो तीन विकेट कीपर आपके सामने हैं। रविचंद्रन की बात करूँ नंबर तीन पे आए थे, कुछ खास किया नहीं था। ए पुष्टे मिडल ऑर्डर के अंदर आए, रन बना के गए। ए मनेपली बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे है पर विकेट कीपिंग अपनी टीम के लिए कर रहे हैं। इसके अलावा जे कमल ही आपके सामने एक सेफ चॉइसेस बचेंगे क्योंकि प्लेयर भी काफ़ी अच्छा और लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी करके आया है।
बात करें बैटिंग की तो जी अब्बास भट्ट ने तो लास्ट मैच में का ही क्या ही इनिंग खेली, पचपन रनों की। आर पॉल बैटिंग बॉलिंग दोनों करा सकते हैं। इसके अलावा ए अहद कुरैशी बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के लिए। इसके अलावा वी देसाई को पिक करेंगे, इनका सिलेक्शन देखिए काफ़ी कम है, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने दो ओवर की गेंदबाजी प्रॉपर की थी और बैटिंग में भी टॉप ऑर्डर पे आए थे, इसी कारण से मैं दोस्तों इनको पिक करके चलूँगा। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो एच वीरेदे लास्ट मैच में इन्होंने कुछ भी खास नहीं परफॉर्म किया, लेकिन इंपॉर्टेंट है, ड्रॉप नहीं करेंगे। इसके अलावा खालिद रहमान मंगल हैं जो कि ओपन करने आते हैं, आप चाहो तो पिक कर सकते हो। इसके अलावा एस अदनान है, ओवरऑल ये भी ठीक ठाक है। बाकी मैं मनीष सरन के साथ जाऊंगा, दो इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स मुझे लगे हैं, मैं इन्हीं के साथ जाऊंगा। बॉलिंग की मैं बात करूं तो यहाँ पर ये वाहिद कुरैशी इंपॉर्टेंट है, जगमीत सिंह इंपॉर्टेंट रहेंगे और सिद्दीकी इंपॉर्टेंट है। लास्ट भी यहाँ पे जे मदान की रहेगी। हमारे दोस्तों टीम रेडी हो चुकी है। STA की ओर से सिर्फ पाँच प्लेयर पिक कर रहे हैं क्योंकि लास्ट मैच काफ़ी बेकार हार के आए हैं अपना। HT की ओर से छः प्लेयर पिक कर रहे हैं क्योंकि कंपटीशन देखे हैं लास्ट मैच में। बात की जाए कॉम्बिनेशन की तो मैंने यहाँ पे one wicket keeper, four batsman, two allrounders, four bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। बात की जाए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, किस प्लेयर को कैप्टन एंड किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाए, तो कैप्टन की जो सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे रहेगी वो ए अहद कुरैशी की रहेगी क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कराएंगे। वाइस कैप्टन जी अब्बास भट्ट को बनाऊंगा क्योंकि इन्हीं की टीम से आते हैं, लास्ट मैच में पचपन रन इन्होंने बनाए हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि इस मैच में भी ये पचपन रन बना पाएँ या फिर हो सकता है कि पहले ही गेंद पे आउट हो जाएं, लेकिन इनके अलावा और कोई ऑप्शन ही इतना बेहतर नहीं जिसे आप वाइस कैप्टन बना पाएँ। अगर आप रिस्क ले सकें तो वी देसाई से बेहतर वाइस कैप्टन कोई नहीं है क्योंकि दो ओवर की गेंदबाजी है और टॉप ऑर्डर पे आएंगे, तो मैं रिस्क लेने के लिए तैयार हूँ, इनको मैं बना देता हूँ। बाकी अगर आप रिस्क ना लेना चाहें तो जी अब्बास भट्ट के साथ जा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दोस्तों अपनी इस टीम को सेव कर देता हूँ ताकि आप लोग हमारी इस टीम का फाइनल प्रीव्यू ले सकें और जहाँ पर भी आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वहाँ पे जाकर आप लोग दोस्तों हमारी इस टीम को यूज़ कर सको। सेम टीम के साथ दोस्तों स्मॉल लीग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे। तो आप लोग भी जाकर इस टीम को सेव कर लीजिए और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट हो वहाँ पर जाकर दोस्तों आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर अगर नहीं प्ले करता है आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पर सबसे पहले नंबर पर मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो एक लाइक वीडियो को भी कर दें। चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लें आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे आपसे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।